हेलो दोस्तों, csc Parivar में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं सीएससी में एक नया प्रोजेक्ट ऐड हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि सीएससी में समय समय पर कोई ना कोई नया प्रोजेक्ट, चाहे वो गवर्नमेंट प्रोजेक्ट हो या फिर प्राइवेट प्रोजेक्ट हो, वो लॉन्च होता रहता है। यानी सीएससी जो है गवर्नमेंट से या फिर किसी प्राइवेट कंपनी से टाई अप करती रहती है आए दिन, तो आए दिन कोई ना कोई ऑफर रहता ही रहता है। तो इस बीच सीएससी ने बहुत ही अच्छा काम किया है कि सीएससी के द्वारा आपको पता होगा कि बहुत सारी बैंकों का जो है सीएसपी मिलना स्टार्ट हो गया था काफ़ी दिन पहले से ही, जैसे एसबीआई का है और एक्सिस बैंक का है, यानी कि प्राइवेट बैंक हो या फिर पब्लिक सेक्टर बैंक हो, सभी बैंकों का जो है bc point सीएससी के माध्यम से दिया जा रहा था। इसी बीच सीएससी ने एक नया बैंक ऐड कर दिया है कि अब सीएससी के द्वारा इस बैंक को भी दिया जाएगा। एक और ग्रामीण बैंक जुड़ गई है जो कि आपके क्षेत्र में अवेलेबल होगी। तो कौन सी वो बैंक है जो सीएससी में ऐड हुई है अभी हाल फिलहाल में, जिसका bc point मिलना स्टार्ट हो गया, उसका रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसके बारे में भी बताएंगे और क्या-क्या लाभ मिलने वाले हैं इसके बारे में भी बताने वाले हैं। तो अभी तक आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल csc Parivar को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए, क्योंकि हम इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों तक तुरंत पहुंचाने का प्रयास करते हैं। तो इसी बीच सीएससी ने एक नए बैंक के साथ टाई अप किया हुआ है जिसका bc point अब सीएससी के माध्यम से मिलना स्टार्ट हो गया है। वो कौन सी बैंक है उसके बारे में जान लेते हैं। सीएससी की तरफ से जो भी बैंक ऐड हुई है उसका नाम है त्रिपुरा ग्रामीण बैंक। जी हाँ दोस्तों, त्रिपुरा ग्रामीण बैंक का जो सीएसपी है अब सभी सीएससी वीली भाइयों को मिलना स्टार्ट हो गया है। प्रोसेस क्या रहने वाला है? प्रोसेस जो है वो पुराने की तरीके ही रहने वाला है, कोई इसमें चेंजेस नहीं किए गए हैं। जैसा आप लोग पहले एक्सिस बैंक या एचडीएफसी बैंक का बीसी मिला था, सेम उसी प्रकार अब भी वैसे ही प्रोसेस करना पड़ेगा। आपको कुछ भी प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आप लोगों को जैसे मान लीजिए कि अदर कंपनी से आप किसी भी कंपनी से अगर आप बीसी लेना चाहते हैं तो बहुत सारी फॉर्मेलिटी अदा करनी पड़ती है। डॉक्यूमेंट तो इसमें भी देना पड़ता है, बट डिजिटली तरह तौर पे डॉक्यूमेंट देना पड़ता है। बट कंपनी की तरफ से अगर किसी लेंगे प्राइवेट कंपनी से तो आपको डॉक्यूमेंट भेजना पड़ेगा, एडवांस में पेमेंट करना पड़ेगा। लेकिन, लेकिन सीएससी के माध्यम से ये जो सर्विसें हैं, bc point है, आधार का काम है, ये बिल्कुल फ्री में मिल रहा है। ये एक सीएससी की बहुत ही अच्छी सर्विस है और बहुत ही बड़ी सर्विस है। यानी कि आधार का काम है या फिर बैंक का काम है, आपको आसानी से मिल सकता है, वो भी फ्री में, बिना किसी को एक रुपये दिए हुए। आपने अगर सारे प्रोसेस, सारे डॉक्यूमेंट क्लियर करके रखे हैं, आपका सारा प्रोसेस एकदम क्लियरली सही है, आप किसी प्रकार के कोई डॉक्यूमेंट एरर नहीं कर रहे हैं, तो आपका काम हंड्रेड परसेंट होगा और बिना एक रुपये खर्च किए होगा।
आपको पता होगा कि अगर आप सीएससी के माध्यम से आधार यूसीएल का काम लेना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले किसी ना किसी बैंक का बीसी पॉइंट होना बहुत ही अनिवार्य है, क्योंकि बिना बीसी पॉइंट के आप आधार का काम नहीं ले सकते हैं। ये बहुत पहले लॉन्च हो गया था। जितने भी सीएससी के माध्यम से यूसीएल चल रहे हैं सभी के पास किसी न किसी बैंक का बीसी पॉइंट ज़रूर है, चाहे फिर वो आईसीआई बैंक का हो। आईसीआई बैंक का तो अभी बीसी पॉइंट हटा दिया गया है सीएससी से, यानी कि क्लोज कर दिया गया है। अब एक्सिस बैंक हो या फिर एचडीएफसी बैंक हो, आईडीबीआई बैंक हो या फिर कोटक महिंद्रा बैंक हो, कई सारी बैंकों का जो सीएसपी है वो सीएससी के माध्यम से रन कर रहे हैं। उन्हीं के द्वारा ही, उन्हीं से टाई अप होकर के ही आधार यूसीएल का काम सीएससी ने उन्हीं वीली को दिया है जिनके पास बीसी पॉइंट है। अगर आपके पास भी बीसी पॉइंट नहीं है तो आप यूसीएल का काम नहीं कर सकते हैं कदापि। तो सबसे पहले आपको फोकस करना है कि बीसी पॉइंट कैसे मिलेगा, और बीसी पॉइंट का जो मैंने प्रोसेस बताया है कि सेम पुराना ही प्रोसेस रहेगा। आपको csc bank mitra वाले पोर्टल पे जाके रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन सबमिट होने के बाद जैसे ही वेरीफाई हो जाएगा सभी जगहों से, आपका बीसी पॉइंट रन करने लगेगा। तो यही था अपडेट कि जितने भी सीएससी वीली भाई आधार का काम लेना चाहते हैं, एक नया बैंक जुड़ गया है त्रिपुरा ग्रामीण बैंक, उसका भी आप सीएसपी लेकर के आधार का काम कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहेंगी। हमारे जो सोशल मीडिया अकाउंट है, जैसे टेलीग्राम है, Twitter है, व्हाट्सअप है, इनसे जुड़ने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में ग्रुपों का, टेलीग्रामों का लिंक मिल जाएगा सोशल मीडिया अकाउंटों का, वहाँ पे आप ऐड हो जाइए। समय समय पर जो भी अपडेट आते रहते हैं वहाँ पे तुरंत अपडेट कर दिया जाता है।